हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? नमस्कार, कमेंट में बताइएगा आप सब कैसे हैं। मैं बहुत अच्छी हूँ, आप सबकी आशीर्वाद है। दोस्तों, ये दुनिया में पिता है तो माँ और बच्चों के लिए इस दुनिया में सब कुछ है। अगर पिता नहीं है तो एक माँ अपने बच्चों को कुछ नहीं कर सकती, ना उसको पढ़ा सकती है, ना उसका इच्छा अनुसार खाना खिला सकती है और ना ही उसको मतलब मनपसंद कपड़े पहना सकती है। एक बाप है तो बहुत अच्छा है दोस्तों, क्योंकि तुम बाहर निकलते हो तो तुम्हारे बाप के नाम से लोग तुमको जानते हैं, तुम्हारे नाम से नहीं और तुम्हारी माँ के नाम से नहीं। एक कभी नहीं भूलना चाहिए कि बाप ईश्वर के समान है और बाप जैसा तो इस धरती पर कोई भी नहीं है। बाप पालनहार है, इसलिए बाप को कभी ताना मेहना नहीं मारना चाहिए कि हाँ आपने हमारे लिए किया ही क्या है, बस पैदा करके ऐसे ही छोड़ दिए हैं। नहीं, ये बिल्कुल गलत है। अगर आप बाहर निकलते हो, कहीं जाते हो, तो कोई बोलता है कि हाँ तुम उनके बेटे हो, तुम्हारे पिता के नाम लेके तुमको बोलते हैं, तो तुमको गर्व महसूस होना चाहिए कि लोग तुम्हारे पिता के नाम से तुमको जानते हैं, तुमको खुश होना चाहिए। लेकिन आजकल के बच्चे ऐसा नहीं सोचते हैं, बोलते हैं कि नहीं बाप की क्या ज़रूरत है, हमारी माँ है ना। माँ है, बात सच है आप सबकी, माँ है, माँ तो माँ होती है, लेकिन बाप तो बाप है। अगर घर में बच्चा बीमार पड़ जाता है तो माँ क्या करेगी? माँ तो बाहर निकलती नहीं, तो बाप की याद आती है दोस्तों। माँ अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने ले जाती है, वहाँ पर जब फीस की बात आती है तो बाप की याद आती है दोस्तों। माँ घर में बच्चे के लिए कुछ बनाने जाती है, खाने के लिए बच्चा कुछ बोल दिया कि हाँ माँ बनाओ, आज मुझे ये मन किया खाने को, तो माँ जाती है। घर में जब राशन नहीं रहता है ना दोस्तों, तो बाप की याद आती है। अगर इस दुनिया में बाप नहीं है ना दोस्तों, तो कुछ भी नहीं है। इसीलिए बाप को कभी ये ताना मेहना नहीं मारना चाहिए कि हाँ तुमने आज तक हमारे लिए किया ही क्या है। बाप तो वो है कि बाहर कमाता है, नौकरों की तरह खटता है, लेकिन घर आता है तो हमेशा हंसता ही चेहरा उसका दिखाई देगा। बाप कभी ये नहीं चाहता है कि हाँ हमारा शकल सूरत देख के हमारे बीबी और बच्चे दुखी हो। बाप कभी महसूस ही नहीं होने देता है कि हाँ उसके ऊपर क्या बीतती है। चोट भी लग जाती है फिर भी वो सह लेता है। क्यों? अपने बीवी बच्चों के लिए कि हाँ हमारे बीवी बच्चे को एक दिन भूखा ना सोना पड़े। बाप जैसा इस दुनिया में कोई नहीं है दोस्तों, इसीलिए आप सबसे हाथ जोड़ के विनती है कि बाप की इज्जत करे, बाप का पलट के जवाब ना दे। बाप का हो सके तो हाथ बटाए, आ नहीं तो उसके साथ बोले ना। बाप बाप को पूजो देवता के समान, बाप ईश्वर से कम नहीं है। अगर बाप है तो आपके घर में उजाला है। मेरी बात अगर सच है तो कमेंट बॉक्स में आप सब जरूर बताइएगा। आप सबकी जवाब की मुझे इंतजार रहेगी।